तो दोस्तों Pradeep Giri Academy इस चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम poisson distribution के ऊपर ये पूरा का पूरा टॉपिक देखने जा रहे हैं। सबसे पहले आप सभी लोगों को बता देना चाहता हूँ कि भाई इंजीनियरिंग के ऊपर ये टॉपिक मैंने ऑलरेडी कवर करा दिया है, पर डिप्लोमा वालों का ये टॉपिक बाकी था, तो डिप्लोमा वालों का भी ये टॉपिक मैं कवर करा रहा हूँ। अब सोचो भाई, एक नीचे तो कमेंट चलना चाहिए, इंजीनियरिंग और डिप्लोमा को सब चीज़ें मैं अलग अलग प्रोवाइड कर रहा हूँ, तो ये बहुत बड़ी बात है। चलते हैं वन बाय वन चीज़ों को स्टार्ट करते हैं। अगर आप ध्यान से अच्छे से देखोगे तो poisson distribution के अंदर एक ही फॉर्मूला आपको याद रखना है, जस्ट आपके लिए एक ही फॉर्मूला है दोस्तों, e raise to minus m, और यहाँ पे एम रेस टू क्या है दोस्तों आर, और नीचे क्या है दोस्तों आर फैक्टोरियल। बस ये एक सिंपल सा फॉर्मूला आपको याद रखना है, आपका काम हो जाएगा। साथ में बस ये जैसे आपने binomial distribution में हमने पढ़ा था वैसे सेम यहाँ पे भी है दोस्तों, एम इक्वल टू आपको क्या याद रखना पता है, नो प्रॉब्लम। बस ये वाला एक फॉर्मूला आपको याद रखना है, और यहाँ पे वेरिएंस का मतलब ही सेम होता है मीन की इतना। तो यहाँ पे वेरिएंस इक्वल टू एम होगा, पर अभी के लिए आपको ये फॉर्मूले याद रखने हैं, जहाँ पे आपको नेसेसरी होगा वहाँ पे अप्लाई करने आना चाहिए। साथ में सबसे पहले चलते हैं दोस्तों वन बाय वन चीज़ों को स्टार्ट करते हैं। और अगर आपको बहुत अच्छे तरीके से और भी चीज़ें चाहिए तो हमारे एप्लीकेशन पे ऑलरेडी लेक्चर्स चल रहे हैं, वहाँ से आप ले सकते हो। क्रैश कोर्स आपका ऑलरेडी मैंने लॉन्च कर दिया, 25 से स्टार्ट होने वाला है। क्रैश कोर्स से आप जुड़ सकते हो, तो वो भी अगर आप नहीं जुड़े हो, अगर आपको अपना कम टाइम में बहुत अच्छे सिलेबस कवर करना है, पूरा का पूरा क्रैश कोर्स लाइव रहने वाला है, तो आप वहाँ पे जुड़ सकते हो। अब देखो यहाँ पे क्या लिखा है, the probability of getting an item defective is. अब हाँ, सबसे पहले कि सर कभी-कभी नहीं समझ में आता कि poisson distribution कब अप्लाई करना है, binomial distribution कब अप्लाई करना है, तो poisson distribution के लिए एक हिंट है, ऐसा कुछ गिवन आ गया तो समझ जाना भाई ये poisson distribution है। दूसरा हिंट है, कभी-कभी ऐसा भी नहीं दिया रहता है, तो दूसरा हिंट आपको ये समझ के चलना है कि कहीं पे भी अगर आपका पी का वैल्यू बहुत ही छोटा दिया हो और एन का वैल्यू बहुत बड़ा दिया हो, तो उस केस में आपको poisson distribution अप्लाई करना है। पी का value most of the cases में 0.00 करके अगर दिया हो तो भाई पॉइजन ही होगा, ये समझ के चलना। तो यहाँ पे देखो the probability of getting an item defective is something, मतलब ये हमें क्या दिया है दोस्तों, P which is equal to 0.005, मतलब अपने को पी दिया है। What is the probability that exactly 3 item in the sample of 200, मतलब n इक्वल टू कितना है दोस्तों 200 है, और हमें r मतलब हमें 3 के बारे में पता करना है, आर डिफेक्टिव। तो दोस्तों देखो सबसे पहले हमें m का वैल्यू पता होना चाहिए, m इक्वल टू क्या होता है दोस्तों n into P, n कितना है दोस्तों 200 मल्टीप्लाई बाय क्या है 0.05। अब अगर मैं इसको मल्टीप्लाई कर रहा हूँ, हमारे पास कैल्सी है, अगर हम इस कैल्सी से अगर इसको मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों 200 मल्टीप्लाई बाय 0.05, तो समथिंग यहाँ पे जो हमारा आंसर आया दोस्तों वो 1 आया। और ये जो 1 आया यहाँ पे चेक कर लिया करो तो थोड़ा बहुत ऐसा लगेगा, अगर सेम है तो समझ जाना भाई सही चल रहा हूँ। अब यहाँ तक होने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे आंसर निकालने की कोशिश करना है तो यहाँ पे जैसे आपने देखो यहाँ पे लिखा है ना x इक्वल टू आर, तो यहाँ पे आप x इक्वल टू क्या लिखोगे दोस्तों, आर का वैल्यू कितना है थ्री है। चाहिए तो पहले फॉर्मूला लिख दो, e raise to minus m, m raise to r upon r factorial, e raise to minus m, m मतलब दोस्तों यहाँ पे कितना है दोस्तों वन है, और m कितना है दोस्तों वन है, रेस टू आर कितना है दोस्तों थ्री है, और आर फैक्टोरियल मतलब दोस्तों थ्री का फैक्टोरियल। अगर मैं इसे सॉल्व करने की कोशिश करूँ तो डायरेक्ट आप अपने कैल्सी में सॉल्व कर सकते हो। शिफ्ट करो, e raise to minus one ले लो, into one raise to three मतलब वन ही होता है, और थ्री का फैक्टोरियल, अब थ्री का फैक्टोरियल आप ले सकते हो या तो थ्री इंटू टू इंटू लिख सकते हो। फैक्टोरियल का सिंबल भी आपके कैल्सी में है, जस्ट लॉक के ऊपर आपको दिखेगा, तो शिफ्ट करके आप वहाँ क्लिक करोगे तो आपको मिल जाएगा। तो फाइनली दोस्तों यहाँ पे जो हम सॉल्व कर रहे हैं इसका आंसर आ रहा है जीरो पॉइंट सिक्स वन थ्री। तो देखो बहुत ही अच्छे तरीके से हम पूरा का पूरा पार्ट सॉल्व कर दिया हमने, कितने आसान तरीके से और कितने कम टाइम में हमने इसे सॉल्व कर दिया। अब चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। अगर आप ध्यान से अच्छे से यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर देखोगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो कैसा दिया है, थोड़ा सा अलग तरीके से दिया है। यहाँ पे क्या बोला, if a random variable has Poisson distribution such that p of two equal to p of three. क्या दिया है दोस्तों, p of two which is equal to p of three, then find the value of p of five. तो इनडायरेक्टली आपको इसको सॉल्व करना है, यहाँ से आपको m का वैल्यू निकालना है, देन आप पी ऑफ फाइव आराम से निकाल सकते हो। अब देखो दोस्तों यहाँ पे, यहाँ पे आप क्या फॉर्मूला अप्लाई करोगे, e raise to minus m, यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों m raise to r, r की जगह पे क्या आएगा दोस्तों टू, और यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों आर का फैक्टोरियल मतलब टू का फैक्टोरियल। यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों, यस एक बार आपको फॉर्मूला लिख देना चाहिए, e raise to minus m, m raise to यहाँ पे थ्री और यहाँ पे थ्री का फैक्टोरियल। अब अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये दोनों कैंसिल हो गए। यहाँ पे अगर आप देखोगे m का स्क्वायर है, m का क्यूब है, तो एक m आएगा। और फाइनली दोस्तों यहाँ पे वन अपॉन टू फैक्टोरियल, यहाँ पे दोस्तों m अपॉन थ्री फैक्टोरियल, और अगर आप देखोगे तो इसे हम टू इंटू वन लिख सकते हैं, इसे हम m into three into two into one लिख सकते हैं दोस्तों। तो ये देखो ये टू टू कैंसिल हो गया, तो फाइनली हम बोल सकते हैं दोस्तों m इक्वल टू थ्री यहाँ पे आ जाएगा, तो m इक्वल टू थ्री। तो यहाँ पे हमें m का वैल्यू मिल गया। तो इस तरह के भी अगर क्वेश्चंस आएंगे तो आपको अटेम्प्ट करने आना चाहिए दोस्तों। अब ये पार्ट होने के बाद दोस्तों अब देखो आपको आगे का पार्ट कैसे सॉल्व करना है। अब यहाँ पे आपको क्या निकालना है दोस्तों, probability निकालना है, x which is equal to r, आपको फॉर्मूला पता है e raise to minus m, m raise to r upon r factorial. अब दोस्तों आपको p of x which is equal to क्या निकालना है दोस्तों, फाइव, ये देखो यहाँ पे दिया है, आपको ये फाइंड आउट करना है। तो यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों, e raise to minus m मतलब क्या आएगा दोस्तों three, three raise to r कितना है दोस्तों, आर का वैल्यू अगर मैं देखने की कोशिश करूंगा, एम तो हमें मिल गया, आर का अगर हमें वैल्यू दिया है क्या दोस्तों, आर का वैल्यू फाइव है हमारे पास, फाइव है, और यहाँ पे दोस्तों क्या आएगा फाइव का फैक्टोरियल। तो देखो हमने जैसे पहले डायरेक्ट वैल्यू पुटअप किया था वैसे ही मैं करने वाला हूँ।
अब यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखोगे, हाँ एक चीज़ यहाँ पे ध्यान देना कि यहाँ पे e raise to minus one का इन्होंने ऑलरेडी वैल्यू दिया, तो आपको जो वैल्यू दिया वो लेना चाहिए, बट मैंने वैसे भी सॉल्व कर दिया, पर आप वो वैल्यू लेके करना जो आपको परफेक्ट वैल्यू दिया उसके अकॉर्डिंग। एक बार हम चेक भी कर लेंगे ये कैलकुलेशन वैल्यू के अकॉर्डिंग। तो यहाँ पे e raise to minus three का इन्होंने कोई वैल्यूज़ नहीं दिया है, तो हमें अपने मन से लेना है। देन इसके बाद दोस्तों थ्री रेस टू फाइव लेना है, और थ्री रेस टू फाइव के बाद अपने को क्या लेना है दोस्तों, फाइव का फैक्टोरियल। तो फाइनली दोस्तों यहाँ पे जो हमारा आंसर आ रहा है वो आ रहा है zero point one zero zero eight. एक बार हम पीछे का आंसर चेक कर ले रहे हैं क्योंकि मैंने direct e raise to minus one का वैल्यू ले लिया था, पर यहाँ पे जो वैल्यू वो ले three six seven nine multiply by one का क्यूब और थ्री का फैक्टोरियल। तो दोस्तों यहाँ पे हमारा आंसर सेम ही आंसर आया, कोई चेंजेस नहीं है, मतलब आंसर सेम है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। एक बार इसके भी, इसे भी चेक कर ले रहे हैं, E sorry e raise to minus three into three raise to five और फाइव का फैक्टोरियल, यस परफेक्ट है। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे आपको ये दोनों ही टाइप के क्वेश्चन सॉल्व करा दिए, बट कभी कभार आपके एग्जाम में इस तरह के भी क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं जो आपको बहुत अच्छे से पता होना चाहिए। यहाँ पे आपको क्या करना है, poisson distribution यहाँ पे भी आपको क्या करना है, निकालना है, पर उसके पहले आपको यहाँ पे एम का वैल्यू नहीं दिया है, ये एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम हो गया है। तो दोस्तों अगर आप ध्यान से अच्छे से देखोगे, हो सकता है ये वैल्यू आपको दिखाई ना दे, पर मैं यहाँ पे लिख दे रहा हूँ। देखो एक्स है, ये आपका एफ है, ये क्या है दोस्तों ज़ीरो है, तो ये कितना है वन ट्वेंटी टू है, ये वन है तो ये कितना है सिक्सटी है, ये टू है तो ये कितना है दोस्तों फिफ्टीन है, ये थ्री है तो ये कितना है दोस्तों टू है, ये फोर है तो ये कितना है दोस्तों वन है। यहाँ पे आपको क्या करना है दोस्तों, ये मीन की तरफ फॉर्मूले से ये हमें फाइंड आउट करना है। मीन वाला फॉर्मूला अगर आप ध्यान से देखोगे तो हमने जब हमें टेबल फॉर्म दिया होगा तो हमने मीन वाला फॉर्मूला ये वाला यूज किया है, एक्स एफ या तो एफ एक्स ले लोगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे आप एफ एक्स ले सकते हो, यहाँ पे समेशन ऑफ एफ ले सकते हो, बहुत लोग यहाँ पे एन लिखते हैं। अब यहाँ पे आपको क्या करना है दोस्तों, ये पूरे को मल्टीप्लाई करते रहना है। अब देखो यहाँ पे ज़ीरो आएगा, यहाँ पे अगर आप बात करोगे तो यहाँ पे सिक्सटी आएगा, यहाँ पे थर्टी आएगा, यहाँ पे सिक्स आएगा और यहाँ पे फोर आएगा। अब ये पूरे का अगर आप कैलकुलेशन करते हो तो आपके पास प्यारा कैलसी है, आप कर सकते हो। तो यहाँ पे zero plus sixty plus thirty plus six plus four, तो यहाँ पे दोस्तों ये पूरे का प्लस कितना आ रहा है, हंड्रेड आ रहा है, तो यहाँ पे आप हंड्रेड रख सकते हो। और समीशन ऑफ एफ आपको ये पूरे का एफ का भी प्लस करना है दोस्तों। तो देखो one twenty two plus sixty plus fifteen plus two plus one, तो यहाँ पे दोस्तों टू हंड्रेड आ रहा है।
तो फाइनली अगर मैं इसको डिवाइड करता हूँ तो 0.5 आएगा। देखो ये दोनों डिवाइड करता हूँ, वन बाय टू मतलब 0.5। अब यहाँ पे 0.5 है, मतलब इनडायरेक्टली ये हमें m का वैल्यू दिया है दोस्तों, ये क्या है हमारा 0.5, मतलब ये हमें हमारा मीन मिल गया। अब मीन मिल गया तो दोस्तों आपको क्या करना है, आपका poisson फाइंड आउट करना है। तो यहाँ पे x which is equal to r, यहाँ पे क्या आएगा e raise to minus m, m raise to r और आर का फैक्टोरियल। तो e raise to minus m मतलब zero point five, zero point five raise to r और यहाँ पे आर का फैक्टोरियल। इसी तरह से लिखेंगे क्योंकि हमें आर की वैल्यूज़ नहीं पता है। तो दोस्तों उम्मीद कर रहा हूँ कि पूरा का पूरा पार्ट बहुत ही अच्छे तरीके से आपको समझ में आया। अब आप कोई भी क्वेश्चंस ले लो, आप आराम से सॉल्व कर सकते हो। और भी अगर आपको अच्छे तरीके से अपनी चीज़ों को कंप्लीट करना है तो आप अगर हो सकता है कि 25 के बाद ये लेक्चर देख रहे होंगे तो भी क्रैश कोर्स आपको रिकॉर्डेड फॉर्म में मिल जाएगा, तो आप जाके एप्लीकेशन से फटाफट ले सकते हो। बस एक टॉपिक बाकी है, वो भी मैं आपका कंप्लीट करा दूंगा, नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन। तो वीडियो को देखने के लिए दिल से thanks, thank you so much दोस्तों। जय हिंद दोस्तों।